दोस्तों, आज की कहानी है गवार भाभी। यदि आप सभी को आज की कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। निशा अपनी माँ से कहती है, मम्मी, मैं अपनी दोस्तों के साथ शॉपिंग पर जा रही हूँ। तभी निशा की माँ कहती, बेटा तू जा रही है तो अपनी भाभी को भी साथ ले जा, वही दिन भर अकेली रहती हैं, उसका भी मन लग जाएगा। तो निशा कहती, प्लीज़ मम्मी, मुझसे मत कहा कीजिए इस गवार को कहीं ले जाने के लिए। मम्मी, आप क्या चाहती हैं मैं इस गवार भाभी को अपने साथ ले जाऊं और अपने दोस्तों के सामने अपनी बेइज्जती कराऊं? निशा की माँ चिल्लाकर कहती है, तमीज़ से बात कर, वह तेरी भाभी हैं, तुझसे उम्र में बड़ी हैं। निशा कहती, सिर्फ उम्र में बड़ी हैं, अकड़ में नहीं। उनका पहनावा देखा है, गवार कहीं की। ना जाने भैया ने भी आप लोगों की बातों में आकर गांव की औरत से शादी ही क्यों कर ली, क्या देखकर भैया ने इनसे शादी कर ली। निशा की माँ, तू क्या बोल रही है? निशा, सच्ची तो कह रही हूँ, यह गांव की है और मेरी दोस्त जब मुझे इनके साथ देखेंगी तो मुझ पर हंसेंगी। मैं अपनी दोस्तों के सामने अपनी बेइज्जती तो नहीं करा सकती। क्या आता है इन्हें? जानती हैं मेरी दोस्त राशि की भाभी कितनी सुंदर है दिखने में, और उनके कपड़े देखे हैं कितने स्टाइलिश पहनती हैं, और ये गांव की औरत कैसे साड़ी पहनती है, गवार कहीं की। वही जॉब करती हैं और राशि को भी पढ़ाई में मदद करती हैं। कितनी तारीफ करती है राशि अपनी भाभी की, और मैं मैं कुछ नहीं कह पाती। निशा की माँ कुछ कहती तो उसके पहले निशा ही कह देती, मम्मी मुझसे ज़बरदस्ती मत करना कि मैं इनके साथ कहीं जाऊं, मुझसे उम्मीद भी मत रखना कि मैं अपने साथ इन्हें ले जाऊंगी, कहकर गुस्से में चली जाती। यही सब निशा की भाभी सविता भी सुन लेती और उसका चेहरा उतर जाता। तभी निशा की माँ कहती, बहू चल जल्दी जल्दी घर के काम कर लेते हैं, तेरे ससुर जी और मेरा बेटा सुमित भी ऑफिस चला गया है और बेटी भी घर पर नहीं है, तो हम दोनों भी अकेले क्या करेंगे, आज सास बहू जाकर शॉपिंग करते हैं। सविता कहती, मम्मी जी मेरा मन नहीं है। निशा की माँ कहती, ऐसे कैसे मन नहीं है, मुझे पता है तुझे जाना है, जल्दी से हम काम कर कर शॉपिंग पर चलते हैं। और हाँ, तुम्हारी माँ ने जो नीले रंग की साड़ी दी थी ना तुम्हें, तुम वही पहनना, तुम पर बहुत अच्छी रखती है, कहकर सास और बहू काम करने रखती और जल्दी से काम कर कर दोनों शॉपिंग पर चली जाती। और वहाँ पर निशा अपनी दोस्तों के साथ शॉपिंग कर रही थी और बहुत मस्ती कर रही थी। तभी निशा की एक दोस्त निशा से कहती, तेरे भैया की शादी को एक महीना हो गया और तूने अपनी भाभी से नहीं मिलाया, तो कब बुला रही है घर पर तेरी भाभी से मिलने? तभी निशा सोचती, यदि मैंने इन सबको अपनी गवार भाभी से मिलाया तो यह सब मुझ पर कितना हंसेंगी, क्या क्या कहेंगी मेरे बारे में।
नहीं नहीं, मैं अपनी भाभी को इनसे नहीं मिला सकती। और वह अपनी दोस्त से कहती, अरे मिलाना तो मैं भी चाहती हूँ, लेकिन मेरी भाभी अभी मायके गई हुई हैं, जब मायके से आ जाएंगी तो तुम सबको अपनी भाभी से मिला दूंगी। निशा की दोस्त, अच्छा मायके गई हैं तो ठीक है, कभी बाद में तेरे घर पर आएंगे। निशा जरूर आना, अभी शॉपिंग कर लेते हैं। तभी निशा की माँ भी निशा की भाभी सविता के साथ उसी मॉल में पहुंच जाती जहां निशा शॉपिंग कर रही थी। निशा की माँ को देखकर निशा की दोस्त कहती, अरे निशा तेरी माँ भी इसी मॉल में आई है और उनके साथ यही बहन जी टाइप की औरत कौन है? निशा की एक दोस्त ने हंसते हुए कहा। तभी निशा की दोस्त राशि कहती है, अरे चुप रहो, तुम सब क्या कह रही हो, वही तो निशा की भाभी है। निशा तेरी भाभी किसी गांव की है क्या, एकदम गवार रख रही है। जिसे सुनकर निशा को बहुत गुस्सा आता, लेकिन राशि अपने दोस्तों को शांत कराती और निशा की माँ और भाभी के पास जाती। निशा की दोस्त राशि निशा की भाभी सविता से कहती, भाभी आपको भी शॉपिंग करनी थी तो हमारे साथ आ जाती, आंटी को परेशान क्यों किया? निशा की माँ कहती, मुझे भी कुछ ज़रूरी सामान लेना था इसलिए बहू को अपने साथ लेकर आ गई। अच्छा तो आप भी हमारे साथ ही शॉपिंग कीजिए, निशा की दोस्त राशि ने कहा। तभी निशा कहती, नहीं नहीं, भाभी को माँ के साथ ही शॉपिंग करने दो, हम कहीं और चलते हैं, कहकर वहाँ से चली जाती। तभी निशा की दोस्त राशि निशा से कहती, तुमने झूठ क्यों कहा था, तुम्हारी भाभी तो यहाँ पर ही है, फिर क्यों कहा कि तुम्हारी भाभी मायके गई हुई है? निशा तो क्या करती, नहीं मिलाना चाहती थी मैं तुम सबको अपनी गवार भाभी से। देख लिया ना तुम सबने कितनी गवार है, मैं जानती थी तुम सबको अपनी भाभी से मिलाऊंगी तो तुम सब मुझ पर हंसोगी, और वही हुआ, उन्हें देखकर तुम सब हंस रही थी। तभी राशि कहती, निशा वही तुम्हारी भाभी हैं, तुम्हें उनकी इज्जत करनी चाहिए और तुम अपनी भाभी के बारे में इस तरह से बात कैसे कर सकती हो? निशा राशि से कहती, तेरी भाभी दिखने में बहुत सुंदर है ना, इसलिए तू इस तरीके की बात कर रही है, इसलिए तू अपनी भाभी के साथ घूमती है। यदि कोई गांव की भाभी होती ना तो तुम उन्हें देखना भी पसंद नहीं करती। राशि कहती, मुझे शर्म आती है तेरी घटिया सोच पर, तेरी भाभी स्वभाव की कितनी अच्छी है, वही तुझे कितना प्यार करती है और तू उनसे इस तरीके से बात करती है, शर्म आनी चाहिए तुझे। निशा कहती, ज़्यादा ज्ञान मत दिया कर मुझे, अपने काम से मतलब रख। निशा की दोस्त राशि ने कहा, तुझ जैसी घटिया दोस्त से अच्छा है कि मेरी कोई दोस्ती ना हो, इतनी छोटी सोच है तेरी, जिस दिन तू अपनी भाभी की इज्जत करेगी अब उसी दिन मुझसे बात करना, कहकर वहाँ से चली जाती। तभी निशा की और दोस्त भी कहती हैं, निशा तुमने गलत किया, तुम्हारी भाभी जैसी भी हो है तो तुम्हारी भाभी, और तुम्हें अपनी भाभी की इज्जत करनी चाहिए थी। राशि बिल्कुल सही कह रही है। राशि को देख वही अपनी भाभी के साथ कितना घुल मिल कर रहती है, ऐसा लगता है कि दोनों बहनें हों और तू अपनी भाभी की बिल्कुल भी इज्जत नहीं करती, यह तो गलत बात है। लोग कुछ भी कहें लेकिन है तेरी भाभी, तुझे अपनी भाभी से अच्छे से बात करनी चाहिए।
जब तू अपनी भाभी की इज़्ज़त करेगी तो दूसरे क्यों नहीं करेंगे? निशा कहती, अब तुम सब भी मुझे राशि की तरह ज्ञान मत दो। निशा के दोस्त कहती, तुझे समझाना ही बेकार है, अब हम सब भी जा रहे हैं। निशा को अब और ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि उसकी भाभी की वजह से उसकी दोस्तों में उसकी बेइज्जती हो गई, जबकि निशा इस बात से अनजान थी कि बेइज्जती उसकी भाभी की वजह से नहीं, उसके बेकार व्यवहार की वजह से हुई है। इंसान का व्यवहार कीमती होता है, रहन सहन नहीं। निशा गुस्से में अपने घर पर जाती और अपनी भाभी से कहती, क्या ज़रूरत थी आपको उस मॉल में आने की? जानती हैं आपकी वजह से मेरी कितनी बेइज्जती हुई है और वही राशि उसे तो बहाना मिल गया मेरी बुराई करने का। तभी निशा की माँ कहती, बेइज्जती तुम्हारी भाभी की वजह से नहीं, तुम्हारे व्यवहार की वजह से हुई है। और कहती, तुम मेरी बहू से इस तरह से बात नहीं कर सकती। निशा गुस्से में अपने कमरे में चली जाती, उसे अपनी भाभी पर बहुत गुस्सा आ रहा था। निशा जब अपने कमरे में से नीचे आती तो निशा की भाभी निशा से कहती, दीदी मैंने आज आपके पसंद की सब्जी बनाई है, जरा खाकर तो बताइए कैसी बनी है। निशा मुंह बनाकर कहती, ठीक है। निशा की माँ कहती, आखिर मेरी बहू ने बनाई है तो अच्छी तो होगी, आखिर मेरी बहू जितना स्वादिष्ट खाना कौन बना सकता है। तभी निशा कहती, आपकी बहू और कुछ कर भी नहीं सकती, सिर्फ चूरा चौका के सिवा। निशा की माँ निशा से गुस्से में कहती, निशा तू आजकल कुछ ज़्यादा ही बोलने लगी है। निशा, हाँ अब तो आपकी चहेती एक गवार बहू आ गई है ना, तो मुझ पर तो गुस्सा होंगी। निशा की माँ कुछ कहती उसके पहले ही सविता अपनी सासू माँ का हाथ पकड़कर कहती, जाने दीजिए मम्मी जी। निशा गुस्से में सोफे पर बैठकर मोबाइल चलाने लगती और निशा की माँ अपनी बहू सविता से कहती, तूने मुझे रोका क्यों? सविता कहती, मम्मी जी आप दीदी पर गुस्सा होती तो उन्हें और बुरा रखता और वही मुझसे नफरत करने रखती, तो इससे तो बात और बिगड़ जाती ना। निशा की माँ अपनी बहू के सिर पर हाथ फेरते हुए कहती, कितनी समझदार है मेरी बहू, और एक मेरी बेटी है कि कुछ समझती ही नहीं। सविता कहती है, मम्मी जी वक्त आने पर दीदी भी सब समझ जाएंगी। इस तरह दिन निकलते गए और एक दिन जब निशा के कॉलेज के पेपर थे तब निशा जल्दी से तैयार होकर कॉलेज के लिए जाती और अपना सभी सामान चेक करती। निशा की माँ पूछती, सब सामान ध्यान से रख लिया ना? निशा, हाँ सब रख लिया। तभी निशा की भाभी कहती, दीदी मैं भी आपके साथ चलती हूँ, रास्ते में छोड़ देना, घर का सामान लेना है, मैं लेकर आ जाऊंगी, आप स्कूटी से जा रही हैं ना तो मुझे भी छोड़ दीजिए, टैक्सी मिलने में समय बहुत लगता है। निशा कहती, आपको इतनी भी अकल नहीं कि कोई कहीं जाता है तो उसे पीछे से टोका नहीं जाता।
और मैं पहले भी आपसे कई बार कह चुकी हूँ, मेरे साथ कहीं मत आया जाया कीजिए, आपको मेरी बात समझ में नहीं आती और मेरा मूड ख़राब मत कीजिए, आज मेरा पेपर है, आपके चक्कर में बिगाड़ना नहीं चाहती, कहकर निशा गुस्से में चली जाती। तभी निशा की माँ की नज़र टेबल पर रखे हुए निशा के प्रवेश पत्र पर पड़ती तो वह कहती, अरे यह क्या हो गया? सविता कहती, क्या हुआ मम्मी जी? निशा की माँ, बेटा निशा तो अपना प्रवेश पत्र घर पर ही भूल गई, अब इसके बिना यह पेपर कैसे देगी? तभी सविता कहती है, कोई बात नहीं मम्मी जी, मैं अभी दीदी को फ़ोन करती हूँ। निशा की भाभी निशा को फ़ोन करती, लेकिन अपनी भाभी का नंबर देखकर निशा फ़ोन नहीं उठाती और गुस्से में आकर फ़ोन स्विच ऑफ कर देती। निशा की भाभी कहती, मम्मी दीदी का फ़ोन तो स्विच ऑफ आ रहा है, अब क्या करें? निशा की माँ कहती, टैक्सी मिलने में भी समय लगेगा और पेपर शुरू होने में तो अब सिर्फ पंद्रह मिनट रह गए हैं, क्या करें? सविता कहती, मम्मी जी हम कार से चलते हैं। लेकिन बेटा मुझे तो कार चलाना नहीं आती। सविता कहती, लेकिन मम्मी जी मुझे तो आती है। निशा की माँ, तू कार चला लेती है? हाँ मम्मी जी, मैं तो गांव में ट्रैक्टर तक चला लेती थी, पापा ने मुझे कार चलाना सिखाया है। अच्छा तो जल्दी चल वरना देर हो जाएगी। सविता, हाँ मम्मी जी जल्दी चलिए। वहाँ निशा जब कॉलेज पहुँचती तो देखती कि उसके बैग में तो उसका एडमिट कार्ड है ही नहीं। निशा चिंतित हो जाती और कहती है, अब मैं क्या करूँ, घर पर जाऊँगी तो देर हो जाएगी, पेपर तो सिर्फ पाँच मिनट में शुरू हो जाएंगे। मम्मी ने कहा था कि सब सामान देख लेना, लेकिन भाभी की वजह से भूल गई रखना। जब देखो बीच में आकर टोक देती हैं। भाभी की बातों में देर हो गई, खुद तो पढ़ी लिखी है नहीं और उनकी वजह से अब मैं पेपर भी नहीं दे पाऊंगी। भाभी मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूंगी, अब एडमिट कार्ड नहीं होगा तो मैं पेपर कैसे दूंगी। हे भगवान आज मदद कर दो, किसी तरह चकमा देकर निकल जाती हूँ। लेकिन चकमा देकर जाना इतना आसान नहीं था। निशा पकड़ी जाती और जब निशा से एडमिट कार्ड मांगते तो निशा के पास होता नहीं है और बिना एडमिट कार्ड के निशा को अंदर जाने की परमिशन नहीं मिलती। निशा बहुत विनती करती है लेकिन उसकी एक नहीं सुनी जाती। तभी राशि आती और कहती, क्या हुआ निशा? निशा, मैं अपना एडमिट कार्ड लाना भूल गई और मुझे अंदर भी नहीं जाने दे रहे हैं। राशि, तुझे ध्यान रखना था। निशा, अब ज्ञान देना बंद कर और मेरी मदद कर। राशि कहती, अब क्या कर सकते हैं, पेपर का समय तो शुरू हो गया है। तभी पीछे से एक आवाज़ आती, दीदी आपका प्रवेश पत्र आप भूल गई थी। निशा की भाभी सविता भागते हुए आकर निशा को प्रवेश पत्र देती, साथ में निशा की माँ भी थी। निशा अपनी माँ से कहती, thank you mummy. निशा की माँ कहती, thank you कहना है तो अपनी भाभी से कहो।
आज यदि हम समय पर तुम्हारा एडमिट कार्ड लेकर आए हैं तो सिर्फ तुम्हारी भाभी की वजह से। तुम तो जानती हो टैक्सी मिलने में कितना समय लगता है। वही तो अच्छा हुआ कि तुम्हारी भाभी को कार ड्राइव करना आता था, इसलिए हम समय पर आ गए, वरना देर हो जाती। निशा कहती, भाभी आपको कार चलाना आता है? निशा की भाभी, हाँ आता तो है। निशा, भाभी आप नहीं जानती कि आपने मेरी कितनी बड़ी मदद की है। आज आपकी वजह से मैं पेपर दे सकती हूँ, वरना मेरी पूरी एक साल की मेहनत पानी में चली जाती और मेरा एक साल भी बर्बाद हो जाता। Thank you भाभी, thank you so much. Nisha की भाभी कहती, अच्छा thank you मुझे बाद में कहते ना, पहले आप अपना प्रवेश पत्र लीजिए और अंदर जाइए, पेपर के लिए देर हो रही है। निशा अपनी भाभी के गले रखकर फिर एक बार कहती, thank you so much भाभी, और दौड़कर अंदर चली जाती। यह सब देखकर निशा की माँ के चेहरे पर मुस्कान आ जाती कि देर से ही सही मेरी बेटी अपनी भाभी को समझी तो सही। निशा के साथ राशि भी थी जो निशा से कहती, मैंने कहा था ना भाभी अच्छी होती हैं, चाहे वह गांव की हो या शहर की। अब तुम ही देख लो, तू अपनी भाभी को कितना कुछ कहती थी, उन्हें गवार भाभी कहकर बुलाती थी, लेकिन आज तेरी गवार भाभी की वजह से ही तू पेपर दे पा रही है। निशा कहती, तू सच कह रही है, मेरी भाभी दुनिया की सबसे अच्छी भाभी है और गवार तो बिल्कुल नहीं है। गवार तो मैं हूँ कि अपनी इतनी अच्छी भाभी को समझ ना सकी। मैंने उनसे क्या कुछ नहीं कहा, आज सुबह ही उन्हें कितना सुना दिया, फिर भी वह मेरी मदद करने के लिए आई। वह चाहती तो मेरी मदद नहीं करती, लेकिन वह स्वभाव की बहुत अच्छी हैं, इसलिए उन्होंने मेरी मदद की। मेरी भाभी दुनिया की बेस्ट भाभी हैं। निशा के मुंह से अपनी भाभी की तारीफ सुनकर राशि के चेहरे पर मुस्कान आती और वह निशा से कहती, देर से ही सही तुझ में अकड़ तो आई। और दोनों बहुत जोर से हंसती। कोई गांव का है या शहर का, कोई कम पढ़ा लिखा है या ज़्यादा पढ़ा लिखा, किसी का रंग साफ हो या सांवला, इन सब से क्या फ़र्क पड़ता है। फ़र्क तो सिर्फ इंसान के स्वभाव से पड़ता है। यदि इंसान को अच्छा होना चाहिए तो अपने स्वभाव से होना चाहिए, क्योंकि अच्छे स्वभाव वाले व्यक्ति हर किसी का दिल जीत लेते हैं। और सच ही है, जिनका व्यवहार अच्छा होता है लोग उन्हें ही पसंद करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सभी को आज की ये कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thanks for watching.